अस्सलाम अलेकुम नाजरीन मैं सभी हाता बस्तों मौर आप देख रहे हैं अम्बेट कर उर्धो नियोज सबसे पहले पेशें सुर्खेयां अचानक 51 पॉलिस इस्पेक्टर्स के तबादेले हनम कॉंडे की कम उमर एडविकेट रूही नबीला तिलंगाना हाई कोड की असिस्टेंट गौर्नमेंट फ्लाइडर मुकरर कुत्तों ने चार दिन के बच्चे को खालिया तिलंगाना के वरंगल हास्पिटल में दिल दहला देने वाला वाख्या और गाजा के एक स्कूल पर इस्राइली राकेटों का हमला सो फलस्तिनी शहीद दरजनों जखमी मासुम बच्चे भी शामिल और अब ख़बरों की तफसील शहर हैदराबाद में अचानक बड़े पैमाने पर पुलिस इंस्पेक्टर्स के तबादले कर दिये गए इस सिलसले में कल रात देर गए कमिशनर पुलिस के स्रीनी वासरेडी ने एहकामाद जारी किये हैं हैदराबाद कमिशनर रेट से वाबस्ता 51 इंस्पेक्टर्स का तबादला कर दिया गया है इसराबाद के इलाखे आगापुरा में जुमा की रात एक 12 साला लड़की का नामालूम अफराद ने उसके घर से अगवा कर लिया ताहम लड़की किसी तरह अगवा कारों से बचकर नाम पली रेलवे स्टेशन पहुँच गई और पुलिस की मदद से घर को उसकी इतला दी गई लड़की के वालिद ने रेलवे स्टेशन पहुँचकर लड़की को हासिल कर लिया लड़की के वालिद ने मीडिया को बताया के जुमा की रात ना मालूम अफरा तीसरी मंजिल पर वाखे उनके मकान का दर्वाजा खट खटाया और जब लड़की ने दर्वाजा खोला तो उसका मुँ दबा कर उसको नीचे ले गए और बाहर खड़ी अपनी जबरदस्ती बिठा कर अगवा कर लिया लड़की ने उसे पकड़ कर रखने वाले एगवा कार का हाथ दांतों से कतर दिया और कार का दर्वाजा खोल कर फरार हो गई वो दौरते हुए नामपली रैलवे स्टेशन पहुँच गई और रैलवे पुलिस को इसकी इतला दी रैलवे पुलिस ने लड़की की मां से फोन पर रख पैदा करते हुए उसकी तिलादिया और लड़की की मां ने उन्हें फोन करके इस बास से वाकिव करवाया लड़की के वालिद ने मज़ीद बताया कि वो दुकान पर थे तालग रखने वाली कम उमर एड़केट रूही नबीला को तिलंगाना हाई कोट असिस्टेंट गौर्नमेंट प्लेडर की हैसे से तयुनात करते हुए हुकुमत ने एहकामाद जारी किये हैं बच्पन से ही पेशे खानून के बारे में पूर्जोश रूही नबीला ने हनम कॉंडे में इंटर तक तालिम हासिल की और उस्मानिय उनिसिटी काले से इलल बी और इललम पास किया रूही नबीला के वालिद महमद महमुद वरंगल डिस्टी कोर्ट में वकील और सरकारी वकील के तौर पर नुमाया खिदमात अंजाम दे चुके हैं उन्होंने अपने वालिद महतरम के नक्शे ख़दम पर चलते हुए 2016 में तिलंगाना बार कांसिल में अपना नाम दर्च करवाया और सबसे पहले वरंगल कोर्ट में बत्वर वकील खिदमात अंजाम दी और आला मकासित के हुसूल के लिए तिलंगाना रियासती हाई कोर्ट में अपनी प्रैक्टिस शुरू की रूही के नजम जबत और बहतर काम करने के अंदास को देखते हुए तिलंगाना हुकूमत ने उन्हें एजी पी मकरर किया कम अमर में एजी पी हासल करने वाली रूही नबीला का मस्तखबिल ताबनाग है इस जिमन में रूही नबीला ने अदालती और सरकारी उहदेदारान का शुक्रिया अदा किया जिन्होंने उन्हें ये जिम्मेदारी सौंपी है उन्होंने कहा कि वो बगएर किसी तास्व औ इम्तियास के अपने फराइज बहुस्न खुभी अंजाम देंगी रूही नबीला को असिस्टेंट गौर्नमेंट प्लेडर की हिसे से नामज़त किये जाने पर के समुद्रम के साबख मार्किट कमेटी चेर्मेन गुंटा संजीव यारेड़ी वद्दिगर ने उन्हें मुबारक बात पेश की इतराबाद में एक शहर ने अपनी ही बीवी का खतल करने के बाद नाज को उस्मानिया हस्पिटल ले आया ये वाखिया शहर के हुमायो नगर के लक्षमी नगर का है जहां मौमद हसन नामी शख्स ने अपनी बीवी अस्मा बेगम का चाकु से गला काट कर खतल कर दिया और नाज को उस्मानिया हस्पिटल ले आया सेकुरिटी गार्ड ने शुबे की बुनियाद पर उस शख्से मामला दर्याफ्त किया तो उसने बताया के कच्रे में उसकी बीवी की नाजबर आमद हुई सेकुरिटी गार्ड ने उस शख्स को डरा कर हकायक मालूम करने की कोशिश की तो उसने बताया के वो खुद ही बीवी का खतल कर दिया है और उसने अपनी जब से चाखु भी निकाली जस पर सेकुरिटी गार्ड ने उसकी इतला पुलिस को दी इस दोरान मतवफी के रिष्डारों ने खातल को हास्पिटल में ही मार्पीच शुरू कर दी सेकुरिटी गार्ड ने उसे पकड़कर पुलिस के ह simultaneously कर दिया इसी दोरान मालूम हुआ है के मतवफी अस्मा बेगम नामपली कांगरिस के लीडर फेरोगस खां के घर की मुलाजिमा थी उस वाखी की इतला मिलने के बाद फेरोगस खां भी हस्पिटल पहुँचकर मालूमात हासिल की मिलनओниц लंगाना के एक मشहूर सरकारी हस्पिटल में आवारा कुट्टो ने इक नो जायदा बच्चे को खा लिया यह अफसलसनाक वाकषया वरंगल के मशहूर एम जीम हस्पिटल में जुमा को पेश आया जहां हास्पिटल के एहाते में चार दिन के नो जायदा बच्चे को आवारा कुटों ने खा लिया हास्पिटल में तैयुनात पुलिसमले ने हास्पिटल के वीरान मुखाम पर आवारा कुटों को नो मुलत को खाते हुए पाया और उन्हें भगा दिया ये वाज़ नहीं हो सका के नोजायदा जिन्दा था या मुर्दा और उस मकाम पर कैसे आया कुटे चुंके जिस्म के नितले हिसे को खा गए थे इसलिए ये पहचानना मुश्किल हो गया है के नोजायदा लड़का था या लड़की पुलिस ने मस्क शुदा नाश को पोस्माटम के लिए MGM हास्पिटल के मुर्दा खाने में महफूस कर दिया है पुलिस हास्पिटल की CCTV फोटेज की जांच कर रही है और इस बात की जांच कर रही है कि आया किसी ने नो जायदा को हास्पिटल में छोड़ दिया था या कुतों ने हास्पिटल से नो जायदा को उठाया था तेहली की तेहार जेल के असिस्टेंट सुप्रिणेंटेंट वा जेलर दिपक शर्मा को सोशल मीडिया पर वैरल होने वाली एक वीडियो के बाद मोतल कर दिया गया है जिसमें वो पिस्टोल हाथ में लिए रख्स करते हुए नज़रा रही है सोशल मीडिया पर वैरल होने वाली वीडियो में तेहार जेल में काम करने वाले दिपक शर्मा को रख्स करते हुए और बंदोख लहराते हुए दिखाया गया है मुबयना तोर पर ये वाकिया जुमिरात को गोंडा के एक बीजेपी कार्परिटर की शरीके हयात की सालगिरा की तकरीब में पेश आया जिसमें जेलर दिपक शर्मा खलना एक गाने पर दिगर साथियों के साथ रख्स कर रहे थे वीडियो पर सخت रदे अमल जाहर करते हुए तिहार जेल के डिरेक्टर जनरल ने शर्मा को तहकीखात तक मौतल कर दिया दहली पुलिस ने वीडियो या उसके वक्त के बारे में कोई सरकारी बयान जारी नहीं किया है कुलकुत्ते के सरकारी हास्पिटल आर जी कार मेडिकल कालेज में मेडिकल पोस्ट ग्रैजवेट तालिबावा ट्रेनी खातून डाक्टर की इसमत रिजी के बाद इंतहाई बेदर्दी से खतल कर दिया गया खातुन डाक्टर की नाज जुमा की शाम हास्पिटल के एहाते से दस्तियाब हुई इबतदाई तक्तिश से मालम हुआ है कि ट्रेनी डाक्टर का इसमत रिजी के बाद खतल किया गया खातुन डाक्टर की आँखों मूँ और मकसूस हिस्से से खून बह रहा था उसके पेड़, बाएं, टांक, गर्दन, दाया, हाथ, अंगोठी की उंगली और होटों पर भी चोटे हैं कुलकटा पुलिस के मताबिक मामला खुदकुशी का नहीं है इसमत रिजी के बाद खतल हुआ, ट्रेनी राक्टर की गर्दन की हड़ी भी टूटी हुई पाई गई समझा जाता है कि उसे गला दबा कर खतल किया गया है वाखे के बाद मेडिकल के तुलबा बीजेपी, कांगरिस और माएं बाएं बाजू की जमातों ने हास्पिटल के बाहर इहतिजाज किया मगरिबी बंगाल के बीजेपी लीडर सोवेंदा अधिकारी ने मामले की सी बीए इंक्वेरी का मतालबा किया है इस दोरान चीफ मिनिस्टर मगर्वी बंगाल मम्ता बिनरजी ने हफ़ते को कहा के केस को फास्ट ट्राइक कोट में भेजा जाएगा मुझरिम को सजा मौद देने का मतालबा करेंगे सी बीए इ तखकीखात पर कोई इतिराज नहीं है फेडरिशन आफ रेजिडन डाक्टर्स एसोसियेशन फोडा ने एक इस वाकिए के तालग से मरकजी वजीर सहट जेपी नडा को खत लिखा है उन्होंने कहा के 24 घंटे के अंदर कारवाई ना की गई तो मामला मजीद बढ़ जाएगा तिब्गी खिदमात भी बन रहेंगी पुल्स कोड वी इनिसकी दफा एक सो टीन वन और चौन सट के तहत मخदमा दर्च किया गया है ये इसमत रिजी और खतल का मामला है हम शफाफ तरीखे से तहकीखात कर रहे हैं दरियासना खातुन डाक्टर के वालिद ने मीडिया को बताया के उनकी बेटी का जादती के बात खतल की आ गया है ट्रेनी डाक्टर चेस्ट मेडिसन डिपार्टमेंट की पीजी की तालिबा थी जो मेरात कीरा ड्यूटी कर रही थी ये वाख़या पेश आया वालिद का इर्जाम है के आरजी कार मेडिकल कालेज और हास्पिटल में उनकी वेटी की इसमत रिजी और खतल की आ गया और सच को छुपाने की कोशिश की जा रही है खबर पे शोशा हलके लोगों के वसन पे तपसरे पेशे इस सिलसले में हमारे नमाइंदे के इन वासिफ की खुसूसी रिपोर्ट विनेश फुगाट की खबरें इस हफते मीडिया में चाही रही विनेश के साथ जो कुछ हुआ वो उससे सारा मुलक बलके खेल की दुनिया का हर फर्द वाकिफ है लहाजा बगएर उसकी तफसील में गए इतना कहे देना काफी है के खातून पहलवान विनेश फुगाट की खबर से साफ जहिन लोगों की आँखों में रंच के और दिगर की आँखों में खुशी के आंसुन चलक पड़े मीडिया का एक धड़ा दबे अलफाज में विनेश को तनखीत का नशाना बनाने की कोशिश कर रहा है तो दूसरा धड़ा मरकजी हकुमत कुश्ती फिडरशन और खिलाडी के साथ मौखे पर मौदूद स्टाफ को इस मामले का जिमेदार खरार दे रहा है दूसरी जानी वजीर स्पोर्ट्स ने पर्लिमिनट में ये कहकर परला जाड़ लिया कि हुकुमत ने विनेश फुगाट को हज्ब जरूरत माली अमदात प्राहम कर दी थी जबके अपोजिशन कह रही है कि खिलाडी को सिर्फ माली अमदात प्राहम करके हकुमत बरियू जमाने ही हो सकती अपोजिशन ने मांग की है कि ओलमपिक्स कमेटी की जानिब से विनेश फुगाट के नाएहल खरार दिये जाने के मामले पर पारलिमेंट में बहस हो ताके हकाइक सामने आ सकें मगर अपोजिशन की ये मांग रत कर दी गई पारलिमेंट सेशन के बाद सहाफियों ने इस मौदू पर अरकान पारलिमेंट से उनके राई हासिल की अकसरियत ने इस वाके पर अफसोस का इजहार करते हुए इसकी बारिक बिनी से तक्रीकात की मांग की जबके बरसर एक्तदार पार्टी रुकुन जो खुद अपने हलके में गहर जिम्मेदार MP के तोर पर जाने जाते हैं ने कहा के खिलाडी को इस बात का ध्यान बखना चाहिए था इसराईली हमले में मजीद सोसे जायत फलस्तीनी शहीद हो गए गजा की सीविल डिफेंस एजनसी ने दावा किया है के हफ़ते की सुभा गजा में एक स्कूल पर इसराईली हमले में सोसे जायत अफराज शहीद और दरजनों जखमी हुए है एजनसी के तरजमान महमुद बसाल ने एफपी को बताया के तीन इसराईल राकेट स्कूल पर गिरे जिसमें बेगर फलस्तीनीों की रहायश थी गजा के सरकारी मीडिया आफिस ने बताया के उस हमले में सोसे जायत शहीद हुए है स्कूल के खिलाफ इसराईली हमले के नतीजे में एहाते में बड़े पैमाने पर आग लग गई और उस वक्त फंसे फलस्तीनीों की मदद के लिए इंदादी कारवाईयां जारी है हमले को खौफना करार देते हुए एजेंसी ने कहा के हमले के दौरान कुछ नाशों में आग लग गई बहसल ने कहा के अमला शोहदा की नाशों को निकालने और जखमियों को बचाने के लिए आग पर खबू पाने की कोशिश कर रहा है ये उस वक्त सामने आया जब जौरान को इसराईली फौफने घजा में दो स्कूलों पर हमले किये जिसमें कमसकम 18 अफराद हलाक हुए इसराईली फौफने उस वक्त कहा था कि उसने हमास के कमांड मराकिस पर हमला किया था ब्राजिल के शहर साउपालो में एक तयारा गिर कर तबाह हो गया जिसमें 70 अफराद सवार थे ताहम अभी तक ये वाज़े नहीं है कितने अफराद जखमी या हलाक हुए है वपाईस एरलाईन ने एक बयान में तदिख की है कि तयारा जो साउपालो के इंटरनेशनल एरपोर्ट के लिए जा रहा था गिर कर तबाह हो गया जहाज में 66 मसाफरीन और अमले के चार अरकान सवार थे बयान में ये नहीं बताया गया कि हाथसे की वज़ा है ये तयारा एक रहाशी इलाखे में गिरा कई मकानात को नशाना बनाया CNN ब्राजिल की रिपोर्ट के मताबग सिविल सेकुरिटी डिपार्टमेंटे कहा है कि तयारा रहाशी इलाखे में गिरा इस दोरान वो कई घरों से टकरा गया तयारा क्या सीक्पल से रवाना हुआ था और साउ पालो जा रहा था उसका सिगनल ब्राजील के वक्त के मताबिग दो पहर एक बचकर 30 मिनट पर गायब हो गया एरलाइन वी पियास ने कहा है कि अभी तक इस बात की तजदिख नहीं हो सकी कि हाथसा कैसे पेशाया या तयारे में सवार लोगों की मौजूदा हालत क्या है लेकिन सोशल मीडिया पर वेरल होने वाली वीडियो से वाज़े होता है कि तयारे में सवार तमाम लोग हलाक हो गए उसके इलावा तयारा जिस मुकाम पर गिरा वहां के कई लोग भी हलाक या जखमी हो सकते हैं अंबेट कर उदुनियोस के एकताम से खबल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र अचानक 51 पॉलिस इस्पेक्टर्स के तबादले हनम कॉंडे की कम उमर एडविकेट रूही नबीला तिलंगाना हाई कोड की असिस्टेंट गॉर्नमेंट प्लाडर मुकरर कुट्तों ने चार दिन के बच्चे को खालिया तिलंगाना के वरंगल हास्पिटल में दिल दहला देने वाला वाख्या और गाजा के एक स्कूल पर इस्राइली राकेटों का हमला सो फलस्तिनी शहीद दरजन और जखमी मासुम बच्चे भी शामिल इसी के साथ ही अमबेटकर उर्दुनियोस यहीं पर रहतताम पजीर होती हैं तो दीजेगा सभी हत अबसुम को इजाज़त अल्ला हफिस